देश में कोरोना का संक्रमण तेजी से बढ़ता जा रहा है। इसके साथ ही भारत में एक दिन में कोविड 19 से हो रही सर्वाधिक रिकवरी भी सामने आ रही है। बढ़ते मामलों के बीच इसको लेकर लगातार रिसर्च जारी है। हर दिन कोरोना वायरस से जुड़े कई तथ्य निकलकर सामने आ रहे हैं। हाल ही में एम्स के एक डॉक्टर ने दावा किया है कि सार्वजनिक स्थानों पर कोरोना वायरस झाड़ू के जरिए भी फैल सकता है। उनके अनुसार ऐसे में सार्वजनिक जगहों पर झाड़ू न लगाकर वैक्यूम क्लीनर का इस्तेमाल करना चाहिए। झाड़ू से कोरोना वायरस फैल सकने का दावा एम्स के सर्जरी विभाग के अध्यक्ष डॉक्टर अनुराग श्रीवास्तव ने किया है। अनुराग श्रीवास्तव के अनुसार झाड़ू का इस्तेमाल और खुले में कूड़े को रखना कोरोना संक्रमण को बढ़ाने में काफ़ी मददगार होता है। उन्होंने जानकारी दी कि कोरोना वायरस किसी भी तरह की सतह में तीन से पाँच दिन तक रह सकता है। संक्रमित मरीज अगर कहीं छींकता या खांसता है तो उसके शरीर से निकलने वाले वायरस के कण आसपास की सतह पर गिर जाते हैं। डॉक्टर ने बताया कि झाड़ू लगाने के दौरान शरीर से निकलने वाले कोरोना वायरस के ये कण धूल मिट्टी में फैल जाते हैं। उस दौरान यदि कोई व्यक्ति वहां से गुजरता है तो वो वायरस सांस के जरिए उसके शरीर में प्रवेश कर जाता है। इस तरह से ये वायरस तेज़ी से फैल सकता है। डॉक्टर श्रीवास्तव ने इस मामले को देखते हुए लोगों से अपील की है कि 2 अक्टूबर को स्वच्छता अभियान में झाड़ू की जगह वैक्यूम क्लीनर का इस्तेमाल किया जाए। आप देख रहे हैं Ghamasan डॉट कॉम। और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।